हेलो साथियों, नमस्कार, गुड इवनिंग। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं रेलवे टेक्नीशियंस के कट ऑफ को लेकर के। आखिर कैटेगरी वाइज कट ऑफ क्या जाने वाला है, ठीक है, हाईएस्ट जोन क्या रहने वाला है, डेंजर जोन क्या रहने वाला है। दोस्तों हम इस वीडियो में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे कैटेगरी वाइज, और दोस्तों बिल्कुल टू द पॉइंट बात करेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को पूरा देखना, और हाँ, चैनल पर दोस्तों नए होंगे तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि भाई आपका सिर्फ आपके लिए ही मेहनत करता है। टेलीग्राम का लिंक दिया गया डिस्क्रिप्शन में, आरआरबी ग्रुप डी और टेक्नीशियन के छात्रों के लिए ये एक स्पेशल जो है टेलीग्राम चैनल बनाया गया है, जो कि वहाँ पर छात्र ज्वाइन कर रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों अगर वहाँ पर आप ज्वाइन करेंगे तो आपको वहाँ पर बहुत सारी अपॉर्चुनिटी, न्यूज़ वगैरह, इवेंट्स वगैरह, जैसे कि कब वैकेंसीज आ रही है, एडमिट कार्ड वगैरह, जितने भी इशूज होते हैं, जैसे कि आरआरबी ग्रुप डी जो है वैकेंसीज आने वाली है, उसमें आईटीआई रिक्वायरमेंट होना चाहिए, उसके लिए करके मुहिम छेड़ रहे हैं हम लोग, बना रहे हैं, ताकि सिर्फ आईटीआई वहाँ पर शामिल हो सके। तो उसके लिए भी दोस्तों टेलीग्राम चैनल है, तो आप लोग ज़रूर ज्वाइन करें, ठीक है। तो दोस्तों फिलहाल चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं, ठीक है, आखिर क्या क्या वैकेंसी रहने वाली है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं बात करूँगा टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड के बारे में, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर टेक्नीशियन ग्रेड वन सिग्नल है, उसके बारे में ही बाद में बात करूँगा। लेकिन जो सबसे अधिक वैकेंसी दोस्तों यहाँ पर तेरह हज़ार दो सौ छः वैकेंसीज है, वो है टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड को, थर्ड थर्ड की वैकेंसीज। दोस्तों यहाँ पर वो वैकेंसीज है नाइन्टी मिनट्स की परीक्षा होगी इसकी, नब्बे मिनट की परीक्षा में सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे और टोटल हंड्रेड सौ मार्क्स के, ठीक है। Ninety minutes, hundred question, hundred marks. Negative दोस्तों यहाँ पर वन बाई थर्ड, अगर ठीक है गलती आपने कर दिया है तो वन बाई थर्ड आपका माइनस जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको होने वाला है Rrb Technician ग्रेड थर्ड में। दोस्तों यहाँ पर लगभग जो अप्रॉक्सीमेट फॉर्म है बीस से लेकर के तेईस लाख लोगों ने फॉर्म भरा है, ठीक है। तो कट ऑफ चलिए जानते हैं आखिर इसमें कट ऑफ कैटेगरी वाइज क्या होने वाली है और क्या एक्सपेक्टेड है। तो दोस्तों यहाँ पर ये कट ऑफ जो मैं बता रहा हूँ ये एक्सपेक्टेड है, ये आगे पीछे हो सकता है लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं, तीन से चार नंबर, ठीक है। इसके इर्द गिर्द ही ये कट ऑफ घूमने वाला है। अब वो भी मैंने ज़्यादा बता दिया, तीन से चार, जो मैं, मैंने बताया उससे एक से दो नंबर आगे पीछे ही जाएगा, इससे ज़्यादा नहीं जाने वाला है, ठीक है। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों एक बार फिर से रिक्वेस्ट करूंगा आप लोग सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। देखिए पहले बात करते हैं जनरल को लेकर के। अगर दोस्तों टेक्नीशियंस का फॉर्म आपने भरा है, अगर जनरल से बिलोंग करते हैं तो आपकी जो कट ऑफ है दोस्तों यहाँ पर पैंसठ से सत्तर जाने वाला है, ठीक है। आरआरबी टेक्नीशियन की मैं बात कर रहा हूँ। तो जितने भी जनरल के भाई हैं आप लोग मेहनत कीजिए। देखिए पैंसठ से सत्तर तक वेरी करेगा कट ऑफ। अगर आप यहाँ पर अच्छा खासा अटैम्प्ट करते हैं, ठीक है, तो तभी जा कर के आपको यहाँ पर सीट हासिल हो सकती है, अदरवाइज़ कॉम्पिटिटिव कंपटीशन थोड़ा ठीक ठाक बहुत ज़्यादा है। इसका दोस्तों यहाँ पर ओबीसी की बात करते हैं। ओबीसी दोस्तों यहाँ पर साठ से पैंसठ नंबर, अगर आपके सिक्सटी मार्क्स मिनिमम बॉर्डर है, ठीक है, तो आपको मेहनत करना है, कम से कम सत्तर तक पैंसठ तक आपको मार्क्स लाने होंगे। कुल मिलाकर के साठ से पैंसठ नंबर के इर्द गिर्द में रहेंगे आप तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अब दोस्तों आगे बात करते हैं अगले कैटेगरी ई डब्ल्यू एस के लिए। आप ई डब्ल्यू एस के देख दोस्तों यहाँ पर साठ से लेकर के बासठ या तिरसठ, ठीक है। मिनिमम क्राइटेरिया दोस्तों यहाँ पर साठ ही रखा गया है ई डब्ल्यू एस के लिए भी। इसके दोस्तों यहाँ पर जो अगली कैटेगरी है वो दोस्तों यहाँ पर एस सी है, शेड्यूल कास्ट। दोस्तों यहाँ पर इसकी जो है कैटेगरी यहाँ पर एस सी की पचपन से लेकर के दोस्तों यहाँ पर साठ है, ठीक है। अगर पचपन नंबर यहाँ पर आ रहे हैं एस सी कैटेगरी का तो आप सेफ हो, आप इसमें सिलेक्शन आपका हो सकता है। हालांकि दोस्तों यहाँ पर पचपन नंबर काफ़ी कम स्कोर माना जाता है, लेकिन इस कैटेगरी के हिसाब से आपको यहाँ पर पचपन नंबर दिया जाएगा। दोस्तों यहाँ पर एस टी की बात करते हैं तो यहाँ पर एस टी दोस्तों कटा पचास से तिरपन रहेगा, ठीक है। आप तैयारी कीजिए, जितने भी छात्र यहाँ पर हैं सिलेक्शन ज़रूर होगा, ठीक है। दोस्तों ये तो कट ऑफ रहा, एक बार मैं पूरा दिखाता हूँ कट ऑफ एक साथ, ताकि आप लोग को पता चल जाए कि कट ऑफ कितना है कैटेगरी वाइज, ठीक है। तो ये देखिए जनरल है, ओबीसी है, ईडब्ल्यूएस है, एससी है और एसटी है। दोस्तों इसके बाद दिखाते हैं आगे, यहाँ पर कुछ जोन है जो कि यहाँ पर हाई कट ऑफ जाने वाला है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर जोन है, यहाँ पर पटना है, अजमेर है, इसके बाद रांची है, इसके बाद दोस्तों यहाँ पर प्रयागराज है, इसके बाद यहाँ पर मुजफ्फरपुर है। तो दोस्तों यहाँ पर पाँच छः जोन है जहाँ पर हाई कट ऑफ, मतलब कि ये कट ऑफ यहाँ पर लगभग साठ से पैंसठ का जनरल का है, तो यहाँ पर अगर पटना है तो दोस्तों यहाँ पर सत्तर से पचहत्तर भी जा सकता है हाई कट ऑफ, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ इस तरह से है। आप दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर कि ये तो रहा आपका Rrb Technician ग्रेड थर्ड की। टोटल दोस्तों पोस्ट यहाँ पर चौदह हज़ार दो सौ अंठानवे है, ऐसे ऐसा कुछ करके है। तो यहाँ पर टोटल जो मैंने बताया है ग्रेड थर्ड के लिए बताया है, ठीक है, टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड का। अगर दोस्तों ग्रेड वन के लिए सिग्नल आ, के लिए बताऊं आपको, सिग्नल के लिए, तो दोस्तों देखेंगे आप यहाँ पर टेक्नीशियन सिग्नल ग्रेड फर्स्ट के लिए दोस्तों यहाँ पर जो ग्रेड जनरल का जो फॉर्म है दोस्तों यहाँ पर, इसमें दो तरह के मतलब फॉर्म है, एक ग्रेड वन के लिए है सिग्नल ग्रेड वन, ठीक है, इसके बाद वो आईटीआई पे है, इसके बाद टेक्नीशियंस का है, ट्वेल्थ बेस पे है। तो जितने भी ट्वेल्थ के साथी है मिनिमम सेवेंटी फाइव प्लस आपको स्कोर लाना होगा, तब जाकर सिलेक्शन होगा। कंपटीशन बहुत हाई हाई है, ठीक है, because of the low vacancies, vacancies कम है इसलिए कंपटीशन ज़्यादा है। ग्रेड वन दोस्तों यहाँ पर सेवेंटी प्लस आपका कट ऑफ जाएगा सिग्नल में, तभी आपका सिलेक्शन हो पाएगा, इसके नीचे मुश्किल है। तो कुल मिलाकर के यहाँ पर आईटीआई छात्रों का कंपटीशन थोड़ा सा ठीक है, क्योंकि यहाँ पर उनके लिए वैकेंसीज ज़्यादा है। तो आप लोग चौदह तेरह हज़ार दो सौ छः वैकेंसीज बहुत ज़्यादा होता है आईटीआई के लिए। तो आप लोग पढ़ाई अभी भी कर शुरू कर दीजिए, अगर नहीं किया है तो चांसेस बहुत ज़्यादा है होने का, ठीक है। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले नए वीडियो में, तब तक लीजिए हिंद, वंदे मातरम।